नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पुनीत और एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Technical Punit में। तो दोस्तों कल है Happy New Year, तो आज मैं आप सभी को एडवांस में Happy New Year wish करता हूं। तो दोस्तों Happy New Year में हम सभी एक दूसरे को New Year जरूर विश करते हैं। तो दोस्तों विश करने का मज़ा और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाता है जब आप इस तरह का इमेज बना करके अपने दोस्तों को शेयर करते हैं व्हाट्सअप पर, इंस्टाग्राम पर, फेसबुक और ट्विटर पर। इसका एक अलग ही मज़ा है। तो दोस्तों इस तरह का अगर आप भी इमेज बनाना चाहते हैं या इससे भी अच्छे अच्छे डिज़ाइंस में अगर आप Happy New Year का फ़ोटो बना करके अपने दोस्तों को भेजोगे तो उसका एक काफ़ी अलग ही मज़ा है। तो दोस्तों इस तरह की फ़ोटो आप कैसे बना सकते हो तो वही आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। सिर्फ दो मिनट के अंदर आपको बताऊंगा किस तरीके से आप इस तरह के Happy New Year फ़ोटो बना सकते हो और कैसे अपने फ्रेंड्स को शेयर कर सकते हो, और इससे भी काफ़ी अच्छे अच्छे डिजाइन में मैं आपको बना करके दिखाऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखना है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। और अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने को मिलते हैं। तो चलिए दोस्तों बातों को यहीं पर खत्म करते हैं और जल्दी से वीडियो को यहाँ पर आ चुके हैं हम अपने मोबाइल के स्क्रीन पर।
दोस्तों यहाँ स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे फोन में कई सारे एप्लीकेशन इंस्टॉल हैं, और अगर आप भी Happy New Year की फोटो बनाना चाहते हो तो आपको भी एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़ेगा जिसका नाम है Happy New Year photo frame. तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे फोन में ये ऐप इंस्टॉल है। आपको इस ऐप को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने का लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए इस ऐप को ओपन करते हैं। ओपन करते ही कुछ इस तरह का लुक यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपसे पूछेगा कि आप क्या बनाना चाहते हैं। अगर आप फ्रेम्स बनाना चाहते हो तो आपको फ्रेम मिल जाएगा, प्रोफाइल बनाना चाहते हो तो प्रोफाइल मिल जाएगा, और अगर आप ग्रीटिंग बनाना चाहते हो तो यहाँ पे आपको ग्रीटिंग के भी ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो चलिए हमें एक प्रोफाइल फोटो बनानी है, चलिए मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आपसे पूछेगा दो ऑप्शन, अगर आप कैमरे से इमेज क्लिक करोगे तो भी आप कैमरे से भी क्लिक कर सकते हो और अपने गैलरी से भी चूज़ कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पे मैं गैलरी का ऑप्शन चूज़ कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं अपने जाऊँगा फाइल मैनेजर के अंदर और यहाँ पर हम देखेंगे कहाँ पर हमारी वो फोटोज़ रखी हुई हैं। तो चलिए यहाँ पे हमारी फ़ोटो रखी हुई है, तो मैं यहाँ पे एक फ़ोटो को चूज़ कर लेता हूँ। ये मेरी फ़ोटो है। तो यहाँ पे आपको कई सारे स्क्वायर के साइज़ मिल जाए। चलिए मैं इसको पूरा फुल कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये मैंने अपनी इमेज को सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पे हम कर देंगे डन। डन करने के बाद यहाँ पे आपको कई सारे फ़ोटो फ्रेम्स मिल जाएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो कई तरह के फ्रेम्स हैं, ठीक है। तो जिस भी फ्रेम में अगर आपको सेव करना है उसमें आप सेव कर सकते हो। ये देख सकते हो कई सारे फ्रेम हैं। साथ में अगर आपको फोटो को बड़ा छोटा करना है तो फिंगर का यूज़ करके आप फोटो को बड़ा छोटा भी कर सकते हो इस तरीके से। तो आप दोस्तों देख सकते हो किस तरीके से मैंने यहाँ पे फोटो बनाई है। तो यहाँ पे आपको कई सारे फ्रेम देखने को मिल जाएंगे। तो जो भी आपको अच्छा लगे आप उसको बना सकते हो और उसको सेव भी कर सकते हो। तो यहाँ पर जो भी आपको डिज़ाइन अच्छा लगे उसमें आप अपने फ़ोटो फ्रेम को सेट कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों कई सारे हमें डिज़ाइन मिल जाएंगे, ठीक है। और अब मैं बताना चाहूँ यहाँ पे देख सकते हो इस तरह का फोटो फ्रेम भी आपका बन जाएगा। Then दोस्तों आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, इसके अंदर आपको ना फ्लिप का भी ऑप्शन मिल जाएगा, फोटो को फ्लिप भी कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे कई सारे आपको फोटो में इफेक्ट भी डालने को ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो भी इफेक्ट आपको अच्छा लगे वो इफेक्ट आप यहाँ पे डाल सकते हो और डा, डालने के बाद देन आप उसको सेव करके एक काफ़ी अलग ही लुक होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने अपना फोटो हमने पूरा बना लिया है और यहाँ पे आपको नीचे एक मिल जाता है सेव का ऑप्शन। तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना और सेव कर लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हो इमेज is saving, हमारा इमेज जो है हमारे गैलरी के अंदर सेव हो चुका है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो लिखा हुआ भी आ गया है। तो अगर आपको फेसबुक पर शेयर करना फेसबुक पर शेयर कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी कर सकते हो, व्हाट्सएप पे भी कर सकते हो और इसका वॉलपेपर भी आप सेट कर सकते हो।
तो चलिए देखते हैं हमारी गैलरी में ये फोटो कहाँ से आकर के सेव हुआ है। तो चलिए मैं अपना गैलरी ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे हम जाएंगे ऑल में जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हो ये फोटो हमारे यहाँ पे सेव हो चुका है। तो दोस्तों Happy New Year की फ़ोटो इस तरीके से आप बना सकते हो और अपने व्हाट्सअप पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे शेयर करके अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हो। तो फाइनली दोस्तों जो मैंने ये डिज़ाइन बनाया है ये आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। आपको ये वाला डिज़ाइन भी आप यहाँ पे बना सकते हो जैसा डिज़ाइन मैंने यहाँ पे बनाया है। तो दोस्तों इस तरीके से आप भी Happy New Year की फ़ोटो बनाइए। तो ऐप को डाउनलोड करने का लिंक मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो वहाँ पे जाइए, ऐप को डाउनलोड कीजिए और आप भी अपनी Happy New Year की फ़ोटो बनाइए। तो मैं मिलता हूँ एक नए वीडियो में, तो अभी के लिए गुड बाय, जय हिंद।